नमस्कार साथियों, shiksha ias institute के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। और हम एंटर कर चुके हैं काउंटडाउन के फोर्टीज़ में, यानी कि अब सिर्फ उनचास दिन ही बाकी हैं और आपका एग्ज़ाम शेड्यूल्ड है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन, जहां पे अपन एमसीक्यू नंबर थर्टी में करने वाले हैं। बाकी सारा जैसा पेपर आपका एग्ज़ाम में पूछा जाने वाला है वैसा ही आ, उसी के टाइप में पूरा का पूरा क्वेश्चंस इसमें अरेंज किया हुआ है हमने। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। और ये जो क्वेश्चन है ये है सिंपल इंटरेस्ट से। तो क्या कहता है क्वेश्चन पढ़ेंगे। The ratio of principal and amounts is amount is five is to six in a certain time. एक निश्चित समय में मूलधन और मिश्र धन का अनुपात पाँच अनुपात छः है। मूलधन मतलब प्रिंसिपल और मिश्र धन का अनुपात जो रेशियो है ना, वो कितना है, फाइव इज टू सिक्स है। ठीक है सर, बहुत बढ़िया। यह पाँच साल बाद ये जो अनुपात है, रेशियो है, ये पाँच साल बाद कितना हो जाता है, चार अनुपात सात हो जाता है, फोर इज टू सेवन हो जाता है। कितने साल बाद? पाँच साल बाद ये रेशियो हो जाता है। तो आपको क्या निकालना है, ब्याज की दर कैलकुलेट करनी है। कौन से ब्याज की? साधारण ब्याज की दर कैलकुलेट करनी है। तो चलिए देखते हैं, थोड़ा इसको कंसेप्चुअल समझें तो हमको एक चीज़ ये नज़र आती है, सर ये जो टाइम आप बता रहे हो पाँच साल में हो रहा है, लेकिन मूलधन पाँच था, अब चार यूनिट क्यों हो गया? नहीं बात समझ में आई क्या कह रहे हैं? मान लो आप अभी जा रहे हो बैंक में, बैंक में आपने जमा किए पाँच हज़ार, पाँच हज़ार जमा कर दिए, पाँच हज़ार जमा कर दिए। आप एक साल बाद जाओ, आप बोलोगे कितना जमा किया था, तो वो बोलेगा पाँच हज़ार। दस साल बाद जाओ तो कितना बोलेगा, पाँच हज़ार जमा किया था। मतलब जो प्रिंसिपल है, प्रिंसिपल मूलधन तो उतना ही होगा ना, बाद में ब्याज लगते जाएगा। पाँच साल, दस साल, बीस साल में ब्याज तो लगेगा, लेकिन वो ब्याज अलग से बताएगा। मूलधन तो इतना ही रहेगा। आप एक बार पाँच हज़ार जमा किए या पाँच लाख जमा किए, दस साल बाद भी पाँच लाख बोलेगा, बीस साल बाद भी पाँच लाख बोलेगा। मतलब जो मूलधन है वो तो सेम होता है। आप आज जाओ, कल जाओ, परसों जाओ, कभी भी जाओ, मूलधन तो उतना ही होगा। लेकिन यहाँ क्या मूलधन की कहानी है? यहाँ पाँच यूनिट है, यहाँ कितना यूनिट है? चार यूनिट है। इसका मतलब मूलधन तो सेम होना चाहिए भाई, मूलधन तो सेम होना चाहिए। यहाँ सेम है क्या मूलधन? सेम नहीं है। तो सेम करने के लिए पहले सेम करना पड़ेगा। इन दोनों को सेम करेंगे, कैसे करेंगे? इस चार का गुणा इस तरफ कर दो और इस पाँच का गुणा इस तरफ कर दो। अब देखो क्या आ गया रेशियो, पाँच चौक बीस, पाँच चौक बीस, छः चौक चौबीस और ये पाँच सत्ते पैंतीस। अब देखो ध्यान से, प्रिंसिपल और अमाउंट का एक्चुअल में रेशियो कितना आया। पहले 20 यूनिट जमा किया था, अभी भी बाद में भी जाओगे तो 20 यूनिट कहेगा। 20 यूनिट जमा किया था, कुछ साल में 24 हो गए यूनिट में। अब वही 20 यूनिट, इसके बाद आप आए कितने साल बाद, 5 साल बाद। 5 साल बाद आप आए, प्रिंसिपल तो उतना ही है लेकिन ब्याज कितना बढ़ गया, तो आप बोलेंगे 6 3 9, 5 साल का ब्याज कितना है, 5 साल का साधारण ब्याज कितना है, 9 यूनिट। कितना यूनिट लग गया, देखो 4 यूनिट था, 24 यूनिट था, अब कितना हो गया, 35 हो गया। सॉरी ये ना 9 नहीं हो रहा है, एक्चुअल में 11 हो रहा है। दोनों का डिफरेंस कितना आ रहा है, 35 और 24 का 11 यूनिट। 5 साल में कितना ब्याज लगा है सर, 11 यूनिट ब्याज लगा है। तो ये बताओ हमको एक साल में कितना ब्याज लगेगा, 11/5 लगेगा। एक साल का ब्याज कितना हो जाएगा, 11/5। ये एक साल का ब्याज है, ब्याज लगता किस पे है, मूलधन पे। 11/5 ब्याज लग रहा है किस पे, 20 पे, इंटू हंड्रेड परसेंट कितना आया, 20 चौक अस्सी, बीस पंचे सौ, पाँच से पाँच कट गया, कितना परसेंट आंसर है, 11% ना ब्याज की दर है। बस कंसेप्ट क्या था, आपको क्या सेम करना था, मूलधन सेम करना था। दूसरा तरीका सर, एस आई कितना है, साधारण ब्याज कितने साल में बढ़ गया, 5 साल में 11 नहीं हो गया, एस आई बराबर मूलधन गुणित दर गुणित समय बटे 100। साधारण ब्याज कितना मिल गया, 11 यूनिट। कितने साल में, पी कितना है, पी 20 है, आर परसेंट कैलकुलेट करना है कितने साल में, 5 साल में, 20 पंचे 100, आर की वैल्यू कितनी आ गई, 11 यूनिट आर की वैल्यू आ गई। चलिए उम्मीद करते हैं ये बात समझ में आई होगी। क्यों इधर गुणा किया है ये आपको समझ में आया ना, क्योंकि मूलधन तो हर केस में सेम होना चाहिए, चाहे आप कितने साल भी जाओ, मूल कितने साल बाद भी जाइए, मूलधन तो उतना ही होगा जितना पहले था। तो मूलधन सेम करने के लिए ना हमने क्या किया है, वहाँ पे ये 4 था, 4 का गुणा इधर, ये 5 है ना, तो 5 का गुणा इधर किया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई क्या कहता है। देखो सलमान की शादी 8 साल पहले हुई थी, यहाँ पे सलमान की शादी हो चुकी है। सलमान की शादी आठ साल पहले हुई थी। उसकी वर्तमान आयु विवाह के समय की आयु की पाँच, छः बटे पाँच गुना है। जो प्रेजेंट एज है ना, वो कितनी है? मैरिज एज का छः बटे पाँच गुना है। तो प्रेजेंट और एज और मैरिज एज का रेशियो कितना निकल आएगा? मैरिज एज इधर ले आए सिक्स अपॉन फाइव, मतलब प्रेजेंट एज कितना है सिक्स यूनिट, तो मैरिज एज कितना है पाँच यूनिट। चलो ठीक सर, हमको ये बात समझ में आई, मैरिज के टाइम एज कितनी थी, ये सलमान हो गया। मैरिज के टाइम कितना है पाँच यूनिट, तो इसको मान लेते हैं पाँच एक्स क्योंकि रेशियो में है। और प्रेजेंट एज क्या है? प्रेजेंट एज है इसकी पाँच एक्स था और यहाँ प्रेजेंट एज कितना है सिक्स एक्स। ठीक है भाई। शादी के समय सलमान का भाई अरबाज उससे दस साल छोटा था। शादी के समय मैरिज के टाइम में अरबाज ना, अरबाज जो है वो सलमान से कितना छोटा है? दस साल छोटा है। ये फाइव एक्स सलमान है तो अरबाज कितना हो जाएगा? फाइव एक्स में से दस घटा दिया। चलो बहुत बढ़िया। अब ये बताओ, शादी तो आठ साल पहले हुई है ना, तो यहां से प्रेजेंट में आएंगे तो आठ नहीं बढ़ जाएगा, आठ बढ़ जाएगा। ठीक है सर, मतलब इन दोनों के सालों में कितना अंतर है? आठ साल का। मतलब इन दोनों में कितना अंतर होगा? आठ साल पहले सलमान की एज ये थी, अभी ये है, मतलब six x minus five x कितना है डिफरेंस? आठ साल का है, आठ साल का है। तो x की वैल्यू कितनी आ गई भाई? आठ साल। तो सलमान शादी के समय कितने साल का रहा होगा? शादी x की वैल्यू आठ साल, तो शादी के समय सलमान रहा होगा आठ पंचे चालीस साल का। तो अरबाज कितना रहा होगा? आठ पंचे चालीस में से दस घटा दिया, तीस साल का। अभी कितना है सलमान? आठ छंग अड़तालीस साल का। क्यों? दोनों का मैरिज के समय चालीस था, आठ साल पहले शादी हुई थी, अब कितने का? आठ साल बड़ा हो जाएगा, चालीस से आठ बड़ा, तो ये भी तो आठ बड़ा हो जाएगा ना, क्योंकि दोनों के बीच में दस साल का डिफरेंस है। ये अड़तालीस का, तो ये कितने का? अड़तीस। या फिर देखो आठ साल पहले ये तीस का था, आठ साल बाद कितने का? अड़तीस का। तो वही तो पूछा है, अरबाज की वर्तमान आयु कितनी है? अरबाज कितने साल का है? अरबाज है अड़तीस साल का। उम्मीद करते हैं ये क्वेश्चन भी समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए भाई, किसी वस्तु का अंकित मूल्य आठ सौ रुपये है, ठीक है, इसे उन्नीस परसेंट की छूट पर बेचा जाता है। एमआरपी जितना भी है, एमआरपी पे आप उन्नीस परसेंट की छूट पे बेचोगे, मतलब इक्यासी परसेंट में बेचोगे। ये बेचने का मूल्य है, एसपी है। और आठ परसेंट का लाभ होता है, आठ बस नहीं है, आठ परसेंट है ना। If there is gain of eight percent, profit of eight percent, तो प्रॉफिट हो रहा है, सीपी पे प्रॉफिट हो रहा है कितने परसेंट का, आठ परसेंट का, तो एक सौ आठ परसेंट नहीं लिखोगे आप, बताओ। ये विक्रय मूल्य हो गया, ये भी विक्रय मूल्य, दोनों को बराबर कर देते हैं, हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल। क्यों विक्रय मूल्य हो गया? सीपी पर लाभ हो रहा है तो विक्रय मूल्य, तभी तो लाभ होगा, इतना परसेंट का लाभ, तो सीपी को आठ परसेंट ज्यादा में बेच दिया। एमआरपी पे उन्नीस परसेंट का छूट दे दिया, मतलब एमआरपी को इक्यासी परसेंट में बेच दिया। तो एमआरपी और सीपी का रेशियो कितना आया, एक सौ आठ बटे इक्यासी। एमआरपी कितना इक्यासी, सीपी कितना एक, एक एमआरपी कितना एक सौ आठ, सीपी कितना इक्यासी। तो क्या पूछा है, वस्तु के लागत मूल्य से कितना प्रतिशत अधिक अंकित मूल्य का निर्धारण किया गया था। मतलब सीपी से एमआरपी कितना अधिक है, कितना परसेंट, इक्यासी से कितना अधिक है, एक सौ आठ, ये निकाल लीजिए सर। उन्नीस आठ सत्ताईस, कहाँ से, एमआरपी से इंटू हंड्रेड परसेंट, सत्ताईस तिया तीन से डिवाइड करेंगे कितना आंसर आ जाएगा, thirty three is to one by three percent. ये आपका आंसर है। देखो ये आठ सौ की जरूरत ही नहीं पड़ी, क्योंकि परसेंट निकालना है ना, तो उसकी जरूरत ही नहीं है, उसके बिना ही क्वेश्चन सॉल्व हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन भाई, देखो एक संख्या में पहले चालीस परसेंट की वृद्धि हुई है, ठीक है, चलो देखो एक संख्या है सौ, उसमें चालीस परसेंट की वृद्धि मतलब सौ से एक सौ चालीस हो गई संख्या, ठीक बात। अब पच्चीस परसेंट की कमी, पच्चीस परसेंट की कमी मतलब कितना परसेंट हो गई, पचहत्तर परसेंट। फिर से पंद्रह परसेंट की वृद्धि हुई मतलब एक सौ पंद्रह परसेंट हो गई संख्या। फिर से बीस परसेंट की कमी आई मतलब अस्सी परसेंट हो गई।
संख्या में शुद्ध वृद्धि या कमी की परसेंट, कमी प्रतिशत क्या है? पहले इतनी थी, पहले कितनी थी? सौ। अब सौ की चीज इतनी बढ़ गई, फिर इतनी कम पच्चीस, फिर पंद्रह परसेंट बढ़ गई, फिर बीस परसेंट कम हो गई। यही तो कह रहा है। क्या आएगा? ये जीरो से ये डबल जीरो कैंसिल हो गया, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चौक सौ, चार दुना आठ, बीस बार में जीरो से जीरो कैंसल, जीरो से जीरो कैंसल। ये हंड्रेड को इधर ट्रांसफर करते हैं तो हंड्रेड तो पहले था, इंटू हंड्रेड, अनुपात में क्या आ गया? चौदह दूना अट्ठाईस, चौदह तिया बयालीस, बयालीस दूना कितना हो जाएगा? चौरासी इंटू एक सौ पंद्रह, पाँच दूना दस, पाँच तिया पंद्रह, पाँच दूना दस, और कितना आया? इन दोनों का गुणा कर लेते हैं। चार तिया बारह, चार तिया बारह हासिल आई एक, आठ तिया चौबीस और एक पच्चीस, फिर चार दूना आठ, आठ दूनी सोलह, दो आठ पाँच तेरह हासिल आई एक, छः दो आठ और एक नौ और एक, वन नाइन थ्री टू, दोनों का गुणा किया तो इधर हंड्रेड इंटू ट्वेंटी, बीस से गुणा डिवाइड कर लेंगे जीरो से तो ये इतना आ जाएगा, दो से डिवाइड किया, दो निया अट्ठारह, दो छंग बारह, दो छंग बारह, हंड्रेड से इतनी हो गई वैल्यू, हंड्रेड तो पहले थी अब इतनी हो गई, कितने की कमी आई? थ्री पॉइंट फोर परसेंट की नेट कमी आ गई। हंड्रेड में जितने की कमी उतनी ही परसेंट में ही होती है। थ्री पॉइंट फोर परसेंट क्या कहेंगे? डिक्रीज कहेंगे। तो ये आपका सॉल्यूशन है। दूसरा मेथड यदि चाहते हैं ना तो सक्सेसिव, ये तो ऐसा मेथड हो गया, रेशियो मेथड से चाहते हैं तो पहले चालीस परसेंट की वृद्धि हुई, चालीस परसेंट की वैल्यू दो बटे पाँच, पाँच में दो की वृद्धि हो गई तो पाँच में दो की वृद्धि सात, फिर पच्चीस परसेंट की कमी, पच्चीस परसेंट की वैल्यू एक बटे चार, चार में एक की कमी तो हो गई तीन, फिर पंद्रह परसेंट की वृद्धि, पंद्रह परसेंट की वैल्यू तीन बटे बीस, बीस से कितनी हो गई, तेईस हो गई। फिर बीस परसेंट की कमी मतलब एक बटे पाँच, एक बीस परसेंट की वैल्यू एक बटे पाँच, पाँच से कमी हो गई एक की चार हो गई। अब देखो चार से चार कैंसिल नहीं हो गया, इस तरफ से इस तरफ और कुछ कैंसिल हो रहा है क्या? कुछ भी कैंसिल नहीं हो रहा। तो कितना आएगा, पाँच दूना दस, सौ, पाँच सौ, इनका गुणा कर लीजिए ना, पाँच पंचे पच्चीस दूना पचास, पाँच सौ, अनुपात कितना आ जाएगा, तीन तिया नौ, तीन दूना छः, सिक्सटी नाइन सेवन, नौ सत्ते तिरसठ, हासिल आई छः, छः छंग छत्तीस, छः सत्ते बयालीस, बयालीस छः अड़तालीस। हंड्रेड से करेंगे कितना आएगा, या फिर ऐसा कर लो, हंड्रेड से पाँच से डिवाइड कर दिया तो हंड्रेड, पाँच निया पैंतालीस, तीन चार तीन बचा, पाँच छक्का तीस, पाँच छक्का तीस, कितने का, कितने की कमी आ गई, थ्री पॉइंट फोर परसेंट की। या फिर परसेंट निकालना है तो परसेंट निकाल लो, कैसे, पाँच सौ था ना, पाँच सौ से कितना आया, चार सौ तिरासी, कितने की कमी, ये कमी हो रही है तो ये इंक्रीज वाले ऑप्शन तो होंगे नहीं, डिक्रीज वाले ही होंगे। कितने की कमी, सत्रह की, कहाँ से, पाँच सौ से, इंटू हंड्रेड परसेंट, पाँच तिया पंद्रह, दो बचा, दशमलव लगाया चालीस, बीस, पाँच चौक बीस, तीन दशमलव चार परसेंट की क्या है, कमी हो रही है। उम्मीद करते हैं ये दोनों आपको समझ में आया होगा, दोनों मेथड। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम्स में पूछा गया है, बड़े ही प्यार से इसको समझना है। समझने के पहले रेशियो आप देखिए किसका दिया है। किसी परीक्षा में पास और फेल हुए विद्यार्थियों की संख्या का अनुपात, किसका, पास और फेल, इसका अनुपात कितना दिया है, चार अनुपात एक। यदि 35 विद्यार्थी कम होते, कम किसमें से होते, कम होते तब जब टोटल में कम होंगे, पास में कम नहीं बोल रहा, फेल में कम नहीं बोल रहा, कम होते मतलब अपीयर ही कम हुए होते, एग्जाम ही कम देने गए होते, कितने विद्यार्थी, 35। तो ये किसका रेशियो लेना पड़ेगा हमको, टोटल का, क्योंकि टोटल में घटाना पड़ेगा, तो रेशियो किसका लेना पड़ेगा, याद रखिए टोटल का रेशियो लेना पड़ेगा। ठीक है सर, समझ में इतना तो आया, इतना समझ में आ रहा है कि टोटल का कम कर रहा है तो टोटल का लेना पड़ेगा, ठीक। टोटल में से 35 कम होते तथा 9 और विद्यार्थी क्या हुए होते, फेल, और फेल हुए होते। टोटल में से 35 कम होते, फेल कितने ज्यादा होते, 9 और फेल हो गए होते। तो 9 फेल में 9 ऐड करना है, तो हमको क्या पता चला, अनुपात किसका लेना है हमको, टोटल और फेल का। क्यों लेना है? क्योंकि ये जो कम हो रहे हैं विद्यार्थी, ये किसमें से हो रहे हैं, टोटल में से। और जो बढ़ रहे हैं, फेल और ज्यादा हो गए, और ज्यादा 9 आ गए, किसमें, फेल में, फेल वाले ग्रुप में 9 और आ गए, तो किसका अनुपात लेना पड़ेगा, टोटल और फेल का। लेकिन दिया किसका गया है, पास और फेल। तो चलो पास और फेल दिया है तो पास फेल ही लेते हैं, पहले पढ़ लो। किसी परीक्षा में पास और फेल हुए विद्यार्थियों का अनुपात चार अनुपात एक है। 45 कम और होते, कम 45 आए होते और 9 विद्यार्थी और फेल हुए होते, तो यह अनुपात मतलब पास और फेल का अनुपात दो अनुपात एक हो जाता, दो और एक हो जाता। कब? जब टोटल में 35 कम आते और फेल ज्यादा 9 हो जाते। आपको किसका किसका अनुपात नंबर में दिया है, टोटल और फेल का। तो हम अनुपात अब किस फॉर्म में लिखेंगे, टोटल और फेल के फॉर्म में लिखेंगे। कैसे लिखेंगे देखो, पास इतने हुए हैं, फेल इतने हुए हैं, तो टोटल कितने, अरे टोटल में से ही पास और फेल होंगे। पास 4 यूनिट, फेल 1 यूनिट, तो टोटल कितना, 4 और 1 5। इस टोटल में फेल कितना हुआ है, 1। सेम देखो, जब 35 घटा दिया, टोटल में 35 घटा दिया और फेल और 9 हो जाते, 9 और फेल हो जाते, तो ये अनुपात कितना होता, दो अनुपात एक बोल रहा है, किसका, पास और फेल का, पास और फेल का। लेकिन हमको निकालना किसका है, टोटल और फेल का। तो टोटल कितने फेल होते, 2 और 1 3। टोटल को टोटल के नीचे रखो। फेल का अनुपात कितना है, 1। अब लगा लो सीपीएम क्रॉस प्रोडक्ट मेथड, पांच एकम पांच, तीन एकम तीन, पांच यूनिट और 3 यूनिट का डिफरेंस यहां पे लगाएंगे, नौ तिया सत्ताईस, माइनस पैंतीस एकम पैंतीस, लेकिन कौन सा पैंतीस? माइनस का। क्यों? माइनस पैंतीस गुणित एक माइनस पैंतीस, और बड़ी संख्या में से छोटी संख्या को माइनस करना है तो माइनस पांच में से तीन यूनिट गया, कितना यूनिट? दो यूनिट। माइनस माइनस प्लस, तो सात पांच बारह, तीन दो पांच और एक छः, एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई? इकतीस आ गई, थर्टी वन। एक यूनिट की वैल्यू थर्टी वन है। पूछा क्या है? परीक्षा में बैठे कुल विद्यार्थियों की संख्या कितने यूनिट है? एक यूनिट की वैल्यू थर्टी वन, तो पांच यूनिट, क्योंकि टोटल कितने बैठे हैं? पांच। पांच एकम पांच, पांच तिया पंद्रह, कितना आंसर आ गया? एक सौ पचपन। अब सुनो एक बार और, सर हमको पास फेल का दिया है रेशियो, ये रेशियो भी पास फेल का दिया है, तो पास फेल का दिया है, हमने ऐसा टोटल और फेल क्यों लिया? टोटल और फेल का रेशियो ही क्यों लिया? क्योंकि हमको दिया किसका है? पास और फेल का। देखो क्यों लिए हैं टोटल और फेल का, क्योंकि ना ये जो नंबर दिया गया है, ध्यान से देखेंगे, यदि 35 विद्यार्थी कम होते, कहां कम होते? टोटल में कम हो, और 9 विद्यार्थी और फेल हुए होते, तो ये नंबर किसका दिया है? टोटल का। टोटल में 35 कम करना है और फेल में और 9 ज्यादा, फेल में 9 बढ़ाना है, इसलिए हमने किसका रेशियो लिया? टोटल और फेल का। फेल तो दिया हुआ है एक और एक, टोटल कैसे निकाला? अरे भाई फेल और पास दो ही टाइप के लोग हो सकते हैं एग्जाम जो देने आए हैं टोटल में, एक पास होगा एक फेल होगा, तो पास और फेल को ऐड कर दिया, टोटल 4 और 1 5 पहले थे। जब 35 टोटल में घटाया और 9 और फेल हो गए तो अनुपात कितना हो गया? पास और फेल का दो अनुपात एक। लेकिन आपको पास फेल चाहिए क्या? नहीं, टोटल और फेल चाहिए। टोटल कैसे निकाला? 2 में 1 जोड़ दिया 3, और फेल का तो फेल ही है। अब सीपीएम हमने रेशियो में सिखाया है, रेशियो पढ़ेंगे एमसीक्यू नंबर 2 में, सीपीएम अच्छे से सिखा दिया है। सीपीएम 5 एकम 5, 3 एकम 3, दोनों का डिफरेंस 2 यूनिट, 9 तिया 27, 35 एकम 35, लेकिन कौन सा 35 है? माइनस साइन वाला, माइनस साइन वाला, दोनों का डिफरेंस माइनस माइनस प्लस 62, एक यूनिट की वैल्यू 31, तो 5 यूनिट की वैल्यू आपकी 155 आ गई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, लाइंस एंड एंगल्स का क्वेश्चन है।
क्या कहता है? पी क्यू पैरेलल है आर एस के, ये पी क्यू ये पैरेलल है आर एस के, तो आपको क्या निकालना है? एक्स और वाई का मान निकालना है। ठीक है भाई, बहुत बढ़िया। सर हमको ये बात पता है, दो लाइन यदि पैरेलल है ना, तो ऐसी कोई एक लाइन कट कर रही है, ये पैंसठ डिग्री दिया गया है नीचे, तो ये भी टोटल पैंसठ डिग्री होगा, संगत कोण से, करस्पॉन्डिंग एंगल से, याद होगा आपको। तो ये टोटल पैंसठ हो जाएगा, मतलब ये टोटल पैंसठ नहीं हो जाएगा, क्योंकि ये पैंसठ है तो ये पैंसठ, ठीक बात है। उस पैंसठ में से पच्चीस तो ऊपर वाला ले गया, पैंसठ में पच्चीस ये ले गया, तो इसके लिए कितना बचा? चालीस नहीं बचा? आप ही बोलो। आप बोलेंगे बिल्कुल सर चालीस बचा, क्योंकि पैंसठ में पच्चीस तो ये ले गया, इसके पास चालीस बचा। Y की वैल्यू कितनी? पैंता चालीस है, Y की वैल्यू चालीस नहीं है, सब में y की वैल्यू चालीस है, सारे आंसर हो सकते हैं। अब ध्यान से देखना सर, ये पैंसठ है, ये तीस है, टोटल कितना डिग्री होता है जी? एक सौ अस्सी डिग्री। एक सौ अस्सी डिग्री में से ये कितना डिग्री है? पंचानवे डिग्री। पैंसठ और तीस पंचानवे डिग्री है, तो ये कितना डिग्री बच गया? पचासी डिग्री नहीं बच गया। आप बताओ टोटल कितना होना चाहिए? एक सौ अस्सी होना चाहिए, जिसमें से ये पंचानवे है, पैंसठ और तीस पंचानवे, पंचानवे ये है तो ये कितना होगा? एक सौ अस्सी बनाना है तो ये पचासी हो जाएगा। ठीक बात है सर। चलो नेक्स्ट, अब त्रिभुज में देखो, ये त्रिभुज में दिखता है, इस त्रिभुज में आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा ये तीनों एंगल का योग कितना होना चाहिए, तीनों एंगल का योग एक सौ अस्सी होना चाहिए। तो ये कितना हो कि सब एक सौ अस्सी हो जाए, तो आप बोलेंगे सर ये पचपन डिग्री नहीं हो जाएगा, पचपन और पचासी कितना हो गया? एक सौ चालीस, एक सौ चालीस और चालीस कितना हो गया? साठ, एक सौ अस्सी डिग्री हो गया। तो x की वैल्यू पचपन, y की वैल्यू चालीस, ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर है भाई। एक बात और सुनो, ये सब झंझट ही नहीं पालना था, आपको डायरेक्ट करना था। कैसा किया जा सकता है? दो लाइन ऐसी पैरेलल हैं, आपने तो देख के ही बता दिया ना कि ये कितना है, आपने तो देख के ही बता दिया कि ये y कितना डिग्री है, 40 डिग्री है। ठीक है सर, आपको क्या दिया गया है भाई? आपको दिया गया है ये 25 डिग्री है और ये 30 डिग्री है, ऐसा ही दिया गया है ना। आपको इस x की वैल्यू निकालनी है। तो सुनो, आप क्या जानते हो, दो पैरेलल लाइन ऐसी हैं, इनके बीच में कोई भी ऐसा फिगर बनता है एरो वाला, तो हमने क्या बताया है, इस तरफ के एंगल का योग योग इसके बराबर होता है। तो यहां पे ऐसा नहीं दिख रहा, ये 25 और 30 का योग x के बराबर होगा। x किसके बराबर हो जाएगा, 25 degree plus 30 degree is equal to 55 degree. Direct क्या मार्क करेंगे, 55 डिग्री x की वैल्यू हो जाएगी। x का 55 यहाँ है, 40, y का 40 यहाँ पे है। एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन भाई। एक कुर्सी को 400 रुपए में बेचने पर विक्रेता को 20% की हानि हुई है। 20% की हानि हो रही है तो कितने रुपए में बेचा होगा, परसेंट में कितने में बेचा होगा, 80% में नहीं बेचा होगा। आप बताओ, एक कुर्सी को 400 रुपए में बेच दिया, बेच दिया, 20 का लॉस हो गया, मतलब 80% में बेचा है। और रुपए में कितने में बेचा है जी, 400 रुपए में। ठीक बात है। एक परसेंट की वैल्यू कितनी, आठ पंचे चालीस, पाँच रुपए। ठीक है, बहुत बढ़िया। उस कुर्सी की वास्तविक लागत क्या है? वास्तविक लागत मतलब 100% कितना रुपया है, 500 रुपया। आप क्या बोलेंगे, कितना रुपया है, 500 रुपया। तथा कितने रुपए में बेचने पर विक्रेता को 8% का लाभ होगा? 8% का लाभ, 500 में 8% का लाभ, 500 रुपया में खरीदा है, 8% का लाभ, लाभ मतलब 108 में नहीं बेच देगा, तो 100 से 100 कैंसल, पाँच अट्ठे चालीस, पाँच एकम पाँच, कितने रुपए में बेचेगा, 540 में। तो 540 में बेचेगा, ठीक बात है। और 500 रुपए क्या है, 100%, ये 5000 नहीं है, ये ना 500 लिखें, तो आंसर क्या आएगा, देखो भाई दो और तीन, हंड्रेड परसेंट मतलब सीपी कितना है 500 लागत, और लाभ कमाने के लिए 540 में बेचना पड़ेगा। तो कौन से सही है? दो और तीन। दो और तीन कहाँ पे दिया है? ऑप्शन नंबर बी में दो और तीन दिया है ना। तो आपका आंसर कौन सा है? दो और तीन, आंसर दो और तीन आएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, एक वर्ग की अंतः त्रिज्या। वर्ग आप जानते हैं क्या होता है वर्ग, सारी भुजाएं समान हो, ये वर्ग है, ये वर्ग। अंतः त्रिज्या मतलब अंदर होगा क्या? एक सर्कल, तब तो अंतः, तब तो अंदर। चलो ऐसा ना एक सर्कल है, अब थोड़ा सही लग रहा है, ऐसा एक सर्कल है, वर्ग के अंदर एक सर्कल है, इसकी अंतः त्रिज्या मतलब यहां से लेके ये वाली लाइन, अंतः त्रिज्या ना अंदर की त्रिज्या, सिंपल सी बात ये है, ये ये त्रिज्या हो गई। ये त्रिज्या कितनी होगी ये बताओ हमको, ये बता दो ये होगी कितनी। तो देखो वर्ग की भुजा यहां से यहां ए नहीं होती, ए ही तो होती है वर्ग की भुजा। और देखो ये कितना है आर, और ये कितना है, ये भी आर, अंतः त्रिज्या ही तो है ना। तो टू are बराबर ए नहीं हो गया, तो आर बराबर कितना हो गया, ए बाय टू नहीं बोल सकते जी, आर बराबर ये ए का आर ये है तो आधा ए बाय टू। ठीक है सर, बहुत बढ़िया, समझ में आ गया, मजा आ गया। चलो अब आगे आगे देखना ध्यान से। अब वो कहता है परित्रिज्या, परित्रिज्या मतलब क्या? बाह्य वृत्त, परिवृत्त की त्रिज्या, परिवृत्त की त्रिज्या, परिवृत्त की त्रिज्या मतलब बाहर जो वृत्त बनने वाला है इसकी त्रिज्या बाहर, ये वृत्त बन गया भाई, ये बाहर वृत्त बन गया। इस वृत्त की त्रिज्या, इस वृत्त की त्रिज्या क्या होगी? ध्यान से देखिए, ये वृत्त है, इसकी त्रिज्या ना ये वाली हो जाएगी, नहीं हो जाएगी, यहां से यहां टच करे पूरा का पूरा, तो ये कितना हो जाता है सर? ये त्रिज्या को हम अच्छे से बना लेते हैं एक बार, ये मान लो ऐसा है जो यहां से होके जा रहा है, सेंटर से होके, तो ये कितना हो जाता है, ये ए है ना, भुजा देखो, वर्ग की भुजा ए, वर्ग की भुजा ए, तो ये टोटल हो कितना जाता है, ये ये ए है, ये ए है, ये 90 डिग्री, तो डायगोनल वर्ग का कितना होता है ए रूट टू, यहां से यहां ए रूट टू, लेकिन ये है ना त्रिज्या, तो परित्रिज्या, परित्रिज्या वो है और वो कितना है आर, तो ये भी आर और ये भी कितना आर, तो हम क्या जानते हैं टू आर, ये आर और ये are to are बराबर ए रूट टू, तो आर बराबर आप बोलो A by two root two, हाँ या ना। तो आपको कहता है अंतः त्रिज्या और परित्रिज्या का अनुपात, अंतः त्रिज्या और परित्रिज्या का अनुपात मतलब स्मॉल are अनुपात कैपिटल आर, स्मॉल are कितना है A by two, capital R A by two root two, ये A by two A by two cancel, कितना आ गया one is to two root two, one is to root two आपका राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। सिर्फ इतना सा ही सॉल्यूशन था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। एक घन की प्रत्येक भुजा के, के सेंटीमीटर बढ़ा दी जा रही है, के सेंटीमीटर बढ़ा दी जा रही है मतलब 100 है, 100 से 100% प्लस के कर दी गई, और फिर घन की भुजा बढ़ा दी गई ना, तो कुल क्षेत्रफल, कुल क्षेत्रफल कितना होता है सिक्स ए स्क्वायर, एक भुजा इतनी बढ़ा दी गई, ए स्क्वायर करना है, लेकिन यहां तो ए है, एक बार बस किया है, ए स्क्वायर करना है ना, तो फिर 100 से 100 प्लस के ऐसा करो तो ए स्क्वायर आया। सिक्स तो सिक्स, सिक्स तो कांस्टेंट है, छह बढ़ा सकते हो क्या, ए बढ़ा सकते हो ना, तो ए तो ए है, चलो ठीक है भाई। अब देखो जो क्षेत्रफल में कितने की वृद्धि, चवालीस परसेंट, चवालीस परसेंट मतलब पहले 100 था, अब कितना हो गया 144, नहीं हो गया। तो आप क्या कहते हैं, इन दोनों का गुणा करके ये लाए हो ना, ए इंटू ए बराबर ये, तो इन दोनों का गुणा करके ये लाए हो, hundred into hundred is equal to hundred, ये वाला 100 अपॉन 100 प्लस के और 100 प्लस के ना, दो बार स्क्वायर भी कर सकते हैं, हम दो बार लिख रहे हैं। चलो 100 प्लस के अपॉन कितना 144, ये 100 से 100 कैंसिल नहीं हो गया तो ये ऊपर चला जाएगा, ये ऊपर चला जाएगा, ये इधर आ जाएगा, तो कितना 100 प्लस के होल स्क्वायर, होल स्क्वायर है is equal to 144 into hundred. इसका स्क्वायर रूट निकालते हैं, 100 प्लस के, 100 प्लस के स्क्वायर रूट कर दिया तो इसका भी स्क्वायर रूट करेंगे। इसका स्क्वायर रूट किसका स्क्वायर है, ये 12 का, ये किसका स्क्वायर है 10 का। के इज इक्वल टू क्या आ गया, ये 120 माइनस 100, तो कितना सेंटीमीटर बढ़ा रहे हो एक्चुअल में, के की वैल्यू कितनी है 20, कितनी है 20, मतलब आप 100 से 120 कर रहे हो, 100 से 120 कर रहे हो तो इतना आ रहा है। तो क्या बोलता है, इसके आयतन में कितना परसेंट परिवर्तन होगा, आयतन में कितना परसेंट परिवर्तन होगा। आयतन क्या होता है, घन का, घन का ए का क्यूब, ए का क्यूब मतलब ए गुणित ए गुणित ए, पहले कितना था 100, अब कितना हो गया 120, 100 120 100, कितना हो गया 120। चाहो तो रेशियो ले लो, इस तरफ से इस तरफ कैंसिल, इस तरफ से इस तरफ, इस तरफ से इस तरफ। 10 का क्यूब 1000, 12 का क्यूब 1728, 100 कर दिया 172.8। कितने की वृद्धि हो गई, 72.8% की वृद्धि नहीं हो गई, ये बताओ। 100 में जितने की वृद्धि, जितना डिफरेंस होता है उतना ही परसेंट आता है, 72.8% की वृद्धि। इसको देखो डायरेक्ट अच्छे से कैसे करना था। हम मानते हैं के को ना एक्स वाई ले लो, एक्स वाई की वृद्धि तो एक्स वाई हो गया, टोटल कितने की वृद्धि हो रही है, एक भुजा में इतने की वृद्धि, टोटल कितनी हो रही है 100 से 144, क्योंकि 44% बढ़ रहा है ना, 44% की वृद्धि तो 100 से 144। आप क्या जानते हैं, इन दोनों का गुणा करके x square y square is equal to, दोनों का गुणा किया 100 तो 100 बटे एक सौ चवालीस, एक्स बाय वाई क्या आ जाएगा, स्क्वायर रूट 10 और 12। तो ये क्या समझ में आया, एक्स और वाई कितने निकल गए, एक्स और वाई, एक्स की वैल्यू 10, वाई, वाई की वैल्यू 12, कितने की वृद्धि 2 की, कहाँ से 10 से इंटू हंड्रेड परसेंट।
कितना परसेंट आया? 20% की वृद्धि। अब इसी को तीन बार करना है, क्यों? क्योंकि ए क्षेत्रफल नहीं, अब वॉल्यूम निकालना है। वॉल्यूम मतलब क्या होता है? ए का क्यूब, ये निकालना है तो तीन बार नहीं करना पड़ेगा। 100 से 120, वही जो किया था, 100 से 120, 100 से 120, जीरो से जी, जीरो से जीरो, जीरो से जीरो, जीरो से जीरो, दस का क्यूब एक हज़ार, बारह के क्यूब सत्रह सौ अट्ठाईस। कितने की वृद्धि? 728 की। कहाँ से? 1000 से इंटू हंड्रेड परसेंट, डबल जीरो से डबल जीरो कैंसल, 72.8% की क्या हो रहा है? इंक्रीज हो रहा है। ऐसा भी कर सकते थे डायरेक्ट। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन भाई, अभी तक अपन टोटल 9 क्वेश्चन कर चुके हैं। क्वेश्चन नंबर 11 ध्यान देंगे। देखिए, एक कोण A B C, A B C में कोण बी पर समकोण है, दिख भी रहा है। ये ऐसा जो साइन होता है ना वो समकोण का होता है। ए एक्स बराबर ए डी, ए एक्स बराबर ए डी, ये दोनों बराबर हैं, ठीक बात है। सी वाई बराबर सी डी, सी वाई बराबर सी डी, ये दोनों बराबर हैं, यहां से लेके ये, यहां से लेके ये। अब देखो ध्यान से, जो भुजा बराबर होती है ना उसके सामने वाले कोण भी बराबर होते हैं, तो ये दोनों बराबर होंगे, ठीक है सर। तो मानते हैं ये अल्फा तो ये भी अल्फा, दोनों कोण बराबर होंगे। ये दोनों भुजा बराबर है तो सामने वाले कोण सामने वाले कोण बराबर होंगे, तो ये बीटा तो ये भी बीटा, ऐसा मान लेते हैं। ये दोनों बराबर नहीं हो जाएंगे, तो दोनों क्या है? बीटा बीटा। चलो मान लिया बीटा बीटा। हमको क्या निकालना है बाबू? हमको ये कोण निकालना है। हम मानते हैं ये क्या है? थीटा, इसको निकालना है। तो हम क्या जानते हैं, किसी भी लाइन के एक तरफ कितने डिग्री का कोण? आप सभी बोलेंगे बहुत सिंपल है sir, alpha plus theta plus beta is equal to 180 degree. Sir ये तो बहुत सिंपल है। अब देखो ध्यान से, ये एक लाइन है ना, ये लाइन है ए बी, इसके एक तरफ कोण कितना होगा टोटल? 180, 180 यहाँ से यहाँ, लेकिन ये सिर्फ अल्फा हो गया तो ये कितना निकल आएगा? 180 माइनस अल्फा नहीं निकल आएगा।
कितना निकल आएगा? 180 माइनस अल्फा, इधर बाहर लिख लेते हैं 180 माइनस अल्फा। ये टोटल 180 होगा। हाँ, एक स्ट्रेट लाइन है तो बिल्कुल होगा। इसमें से ये सिर्फ बीटा हो गया, तो ये बस कितना निकल आया बाबू, ये निकल आया 180 माइनस बीटा। अब हम क्या जानते हैं, ये चतुर्भुज नहीं हो गया, चतुर्भुज क्वाड्रिलेटरल, क्वाड्रिलेटरल के सभी एंगल्स का योग 360 होता है, 360 होता है, तो 180 minus alpha plus theta plus 180 minus beta plus 90 degree is equal to 360 degree. 180, 180, ये 180 है, 18 नहीं है। 180, 180, 360, 360 में 360 चला गया। अल्फा प्लस बीटा उस तरफ चले जाएंगे, तो अल्फा प्लस बीटा निगेटिव है, इस तरफ आ गए पॉजिटिव, बचा कितना, थीटा प्लस 90 बच गया, थीटा प्लस 90। इसको ऐसे समझो, अल्फा प्लस बीटा इधर आ गए, पॉजिटिव नहीं हो गया ये, ये लो अल्फा बीटा इधर आ गए, थीटा प्लस 90 तो बराबर के इधर ही था, थीटा प्लस 90, अल्फा इधर बीटा इधर प्लस में। अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू क्या आ गई सर? अल्फा प्लस जो बीटा है ना, इसकी वैल्यू आ गई theta plus 90। Alpha plus beta इसकी वैल्यू कितनी आ गई? थीटा प्लस 90। ये लो, अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू क्या आ गई? थीटा प्लस 90, और प्लस थीटा तो है ही है, is equal to 180 degree. 90 इधर गया माइनस हो जाएगा, 2 theta is equal to 90 degree. Theta is equal to क्या आ गया बताओ आप? 45 डिग्री। क्या है इसका राइट आंसर है भाई। उम्मीद करते हैं ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन।
परसेंट का इससे सिंपल क्वेश्चन हो ही नहीं सकता कोई भी। चलो देखो, 80 के चार बटे पांच, अस्सी का चार बटे पांच और 650 के चार बटे पांच परसेंट के बीच का अंतर, ये परसेंट लिखा है ना, इसको हम लिख लेते हैं एक बटे सौ। इन दोनों के बीच का अंतर, सबसे पहले जीरो से जीरो कट जाएगा, कितना आया तेरह पंचे पैंसठ, तेरह दूना छब्बीस, तेरह तिया उनतालीस, तेरह चौक बावन, बावन बटे दस कितना आ गया पाँच दशमलव दो। इन दोनों का अंतर पाँच एकम पाँच, पाँच छक्का तीस, सोलह चौक चौंसठ, चौंसठ में इतना घटाना है, पाँच घटा दिया फिफ्टी नाइन पॉइंट टू घटा दिया fifty eight point eight, fifty eight point eight आपका आंसर है। सिर्फ यही करना था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। चंदन एक गणना में पाता है कि 10 संख्याओं का औसत 45 है। औसत वाला क्वेश्चन बार बार हमने कहा है ऐसा बनाइए, हमने एक तरीका बताया है आपको। क्या संख्या कितनी है? 10 संख्या। एवरेज कितना है? 45। आप क्या जानते हो, नंबर में एवरेज का गुणा करते हो औसत का तो योग आता है, तो इन दोनों को गुणा कर दिया तो कितना आया, योग कितना आ गया 450। ठीक है भाई, बहुत बढ़िया सर। पुनः अवलोकन में ना श्याम को पता चलता है कि कुछ संख्याएं 18, 34 और 63 थीं, उनकी जगह उसने चंदन ने क्या लिया है, गलती से 81, 43 और 36 ले लिया है। मतलब कितना एक्स्ट्रा लिया है, इक्यासी, तिरालीस और 36 लिया है। ये गलती से ले लिया, तो इनको जोड़ के ना घटा देते हैं इसमें से। फिर क्या करेंगे, जोड़ देते हैं, इसको घटा देंगे, ये गलती था तो घटा दिया, लेकिन रियल में संख्या क्या थी, 18, 34 और 63 थी ना, इसको ऐड कर देते हैं। तो ऐड क्या करेंगे, 18, 34 और 63, चलो जी, छः तीन नौ और एक दस, जीरो हासिल आई एक, आठ और एक नौ, चार बारह, आठ चार बारह, तेरह चौदह पंद्रह और एक सोलह, एक सौ साठ घटा दिया इसमें से, एक सौ साठ घटाया साठ, सौ घटाया तो साढ़े तीन सौ साठ घटाया दो सौ नब्बे, दो सौ नब्बे में कितना जोड़ देते हैं, इसको जोड़ देते हैं, ये है कितना, चार तीन सात, सात सात चौदह और एक पंद्रह, हासिल आई एक, छः तीन नौ दस और एक ग्यारह, इतना जोड़ दिया पाँच, नौ और एक दस, हासिल आई एक, चार सौ पाँच। टोटल कितना आया जी, ये किया तो चार सौ पाँच टोटल आ गया। अब वो कहता है सही औसत ज्ञात करें, कितनी संख्याओं का, दस संख्याओं का सही औसत एवरेज। एवरेज क्या होता है, योग बटे संख्या, चार सौ पाँच बटे दस, कितना आंसर आ जाएगा, चालीस दशमलव पाँच आपका राइट आंसर है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे क्या कहता है। हाँ, बहुत इजी क्वेश्चन है। दो संख्याओं का अनुपात सात अनुपात ग्यारह है, यदि उनका महत्तम समापवर्तक मतलब एच सी एफ अट्ठाईस है। हम क्या जानते हैं, दो नंबर्स दिए गए हैं ना, उनका रेशियो दिया गया है, नंबर नहीं दिया गया। तो पहला नंबर कब निकालेगा, एचसीएफ का गुणा कर दो। एचसीएफ है कितना, अट्ठाईस। पहले पद में एचसीएफ का गुणा कर दिया तो ये वाला नंबर निकल आएगा। दूसरे पद में मतलब ग्यारह में एचसीएफ का गुणा कर दिया तो दूसरा नंबर निकल आएगा। ये दोनों को गुणा करेंगे तो कोई संख्या निकलेगी। इन दोनों का डिफरेंस बोला है, मतलब ग्यारह गुणित अट्ठाईस माइनस सात गुणित अट्ठाईस का अंतर, ये एक संख्या एक संख्या, इन दोनों का अंतर अट्ठाईस अट्ठाईस कॉमन है ना, तो ग्यारह माइनस सात और अट्ठाईस कॉमन ले लिया, सात चार ग्यारह इंटू अट्ठाईस कितना आ गया, अट्ठाईस आठ चौक बत्तीस, चार दूना आठ और एक नौ, कितना आ गया, आठ चौक बत्तीस, चार दूना आठ और तीन ग्यारह, एक सौ बारह आपका राइट आंसर है भाई। डायरेक्ट कैसे करना था, देखो कितना डिफरेंस है दोनों में, चार का अंतर पूछा है ना, तो चार गुणित अट्ठाईस सिर्फ ये है। क्यों अंतर पूछा है तो दोनों संख्याओं का योग बोलता, तो योग दोनों का कितना है, सात और ग्यारह अट्ठारह, तो अट्ठारह गुणित अट्ठाईस, यदि क्या बोलता, योग बोलता तो। अंतर बोला है तो अंतर कितना है, चार गुणित अट्ठाईस। पहली संख्या बोलता तो क्या करते, सात गुणित अट्ठाईस। दूसरी संख्या बोलता तो ग्यारह गुणित अट्ठाईस। बस इतने में क्वेश्चन खत्म है। कैसे आया ये कंसेप्ट हमने आपको बता दिया है। उम्मीद करते हैं ये बात समझ में आई होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे अपन बढ़ते हैं। क्या कहता है, वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे 12 से 18 से 24 और 30 से विभाजित करने पर हर मामले में शेषफल के रूप में चार बचता है। कोई संख्या है जिसको डिवाइड करते हैं किससे, 12, 16, 12, 18, 24 और 30 से। तो इनसे यदि डिवाइड करोगे तो इनका एलसीएम इनसे डिवाइड होगा, लेकिन डिवाइड नहीं करना, ये तो डिवाइड हो जाएगा, डिवाइड नहीं करना जी, शेष चार बचना चाहिए, ये डिवाइड हो जाएगा, चार एक्स्ट्रा जोड़ दो, इनके एलसीएम में चार एक्स्ट्रा जोड़ दो, आंसर आ जाएगा। लेकिन जब सात से विभाजित किया जाता है तो कोई भी शेषफल नहीं बचता, तो इतना आंसर आ जाएगा। दूसरी बात, हम डायरेक्ट यदि निकालें तो कैसे निकालेंगे, लेकिन जब इस संख्या को सात से विभाजित किया जाता, उस संख्या को सात से विभाजित करते हो तो कोई भी शेषफल नहीं बचता। देखो सात निया तिरसठ, शेषफल बच रहा है, आंसर नहीं होगा। सात पंचे पैंतीस, सात दूनी चौदह नहीं कट रहा, शेषफल बच रहा है, आंसर नहीं होगा। सात पंचे पैंतीस, तीन, सात चौक अट्ठाईस, आंसर नहीं होगा, नहीं कट रहा सात से। सात से सिर्फ एक ही संख्या कट रही है, सात पंचे पैंतीस, एक बचा, सात दूनी चौदह कट गया। वही तो कह रहा है, जब उस संख्या को सात से विभाजित किया जाता है ना तो कोई शेषफल नहीं बचता। ये सब में शेषफल बच रहा था, आंसर नहीं हो सकता, सिर्फ यही संख्या आंसर हो सकती है। डायरेक्ट हमने बता दिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। इतने रुपए की धनराशि वार्षिक साधारण ब्याज की कितनी दर पर पांच वर्ष में इतनी हो जाएगी? धनराशि है प्रिंसिपल पैंतालीस सौ रुपए, अमाउंट है सिक्स फाइव टू फाइव, कितना मिल रहा है ब्याज? ब्याज मिल गया दो हजार पच्चीस रुपए। आप क्या जानते हैं, साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुणित दर गुणित समय बटे सौ। कितना है दो हजार पच्चीस साधारण ब्याज, मूलधन कितना है पैंतालीस सौ, आर निकालना है, कितने वर्षों में? पाँच वर्षों में। डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल नहीं हो गया, पाँच चौक बीस, पाँच शून्य शून्य, पाँच पंचे पच्चीस, ये डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल, पैंतालीस निया, पैंतालीस निया चार सौ पाँच। आर की वैल्यू कितनी आ गई? नौ परसेंट राइट आंसर है। देखो एक बार और, कितने की पाँच साल का ब्याज कितना था? पाँच साल का साधारण ब्याज दो हजार पच्चीस, एक साल का साधारण ब्याज पाँच चौक बीस, पाँच शून्य शून्य, पाँच पंचे पच्चीस। आप जानते हैं ना, एक साल के ऊपर जो ब्याज मिलता है मूलधन पे उसी को रेट ऑफ इंटरेस्ट कहते हैं। तो मूलधन तो है पैंतालीस सौ, इस पैंतालीस सौ पे एक साल का ब्याज कितना है? चार सौ पाँच इंटू सौ, सिंपल सी बात है, डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल, पैंतालीस निया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक व्यक्ति ने कुछ दूरी किसी चाल से तय की। ये वाला क्वेश्चन हम बहुत बार बता चुके हैं, ऐसा टाइप यही वाला नहीं, हर पेपर में हर एमसीक्यू में ये क्वेश्चन होता ही होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि डी बराबर क्या होता है हमने बताया है, कोई चाल से चल रहा है S one S two del S del S into del T. ये डेल क्या है? Change in speed, change in speed, चाल में बदलाव, चाल में बदलाव। डेल टी क्या है? चेंज इन टाइम, समय में बदलाव। तो देखो एक व्यक्ति कुछ दूरी तय करता है, यदि वह तीन किलोमीटर प्रति घंटे अधिक चाल से चलता, कोई चाल से चल रहा है एस चाल से, यदि उसकी चाल इस चाल से तीन घंटे अधिक होती एस प्लस थ्री, ये देखो दोनों को गुणा करना है ना, तो दोनों को गुणा कर दिया, ये चाल और ये चाल को गुणा कर दिया, इतनी अधिक होती तो दोनों चालों में अंतर कितना है, यही तो है, कितना चेंज हो रहा है, पहले इतना था अब कितना हो गया तीन ज्यादा, चेंज कितना है तीन का, तो नीचे तीन चेंज लिखना है। तो 40 मिनट कम समय लगता, पहले जितना लग रहा था उससे 40 कम, 40 कम लगता तो चेंज कितना है टाइम में, पहले जितना भी लग रहा था उससे 40 कम, तो समय में चेंज कितना है 40 मिनट, क्योंकि मिनट है तो 60 से डिवाइड कर दो। ये क्या आ गया दूरी, दूरी is equal to S one S two upon del S into del T.
यदि वह दो किलोमीटर प्रति घं-, प्रति घंटे कम की चाल से चलता है, मतलब जितनी चाल से चल रहा है एस से, उससे दो किलोमीटर प्रति घंटे कम की चाल से चले तो डिफरेंस कितना, दो का, दोनों में कितना डिफरेंस, दो का, तो उसे 40 मिनट अधिक, अब जितना भी लगता था उससे 40 अधिक लग रहा है, मिनट लग रहा है, इसलिए बटे में 60। ये भी डिस्टेंस है, डिस्टेंस ये भी है, ये भी है, वही दूरी है ना, तो दोनों बराबर हो गए। चालीस बटे साठ, चालीस बटे साठ कैंसल, एस से एस कैंसल, टू इधर ट्रांसफर तो टू एस प्लस तीन दूना छः is equal to three S minus तीन दूना छः, थ्री एस ना, three into S three S minus तीन दूना छः, एस इधर आया, थ्री एस में टू एस चला गया, एस छः इधर आया, छः छः बारह, स्पीड कितनी आ गई बारह, तो दूरी कितनी है कहता है, दूरी है कितनी, आप कहेंगे सर यही तो दूरी है, एस की वैल्यू बारह, बारह धन तीन पंद्रह, तीन इंटू चालीस बटे साठ, बारह पंचे साठ, पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह से पंद्रह कैंसिल, डी कितना आ गया चालीस आपका राइट आंसर है। चाहो तो आप यहां भी रख लो तब भी चालीस आएगा। कैसे, बारह रखा, दो कम दस, दो चालीस बटे साठ, बारह पंचे साठ, पाँच दूना दस, कितना बच गया चालीस बच गया। आंसर कितना आ गया चालीस किलोमीटर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। एक लंबवृत्तीय बेलन का आयतन एक गोले के आयतन के बराबर है। बेलन, ये बेलन हो गया, इसका आयतन एक गोले के आयतन के बराबर है, ये गोला हो गया, इसके आयतन के बराबर है भाई। ठीक बात है, बहुत बढ़िया, समझ में आ गई बात सर।
चलो इस गोले के आयतन के बराबर है कहता है, तथा उनके अर्धव्यास, इनके अर्धव्यास, अर्धव्यास मतलब व्यास का आधा, व्यास का आधा मतलब त्रिज्या, तो मतलब वो ना घुमा फिरा के बोल रहा है कि उनकी त्रिज्या, उनकी त्रिज्याएं भी बराबर हैं, मतलब ये आर है ना तो ये भी आर है, ये कहना चाह रहा है। ये आर है तो ऊपर भी आर नहीं होगा जी, आप बताओ, क्योंकि गोला है, ये भी आर होगा और नीचे भी आर नहीं हो जाएगा, ये भी आर हो जाएगा, ठीक बात है भाई। उनके अर्धव्यास मतलब त्रिज्या भी बराबर है। यदि बेलन की ऊंचाई h, बेलन की ऊंचाई ये h है, ठीक है, तथा गोले का व्यास, गोले का व्यास, ये व्यास d है बोलता है, व्यास d है, ये d है, ये व्यास है ना, ये भी तो व्यास हो जाएगा क्योंकि r प्लस are ये भी व्यास है, चलो ठीक है, ये d है। तो निम्नलिखित में से कौन सा संबंध सही है? मतलब h और d का रिलेशन निकालना है, इसका हाइट और इसके हाइट का रिलेशन निकालना है, सिंपल सी बात है। हमको क्या पता है, पता क्या है ये देखो पहले। लंबवृत्तीय बेलन का आयतन और गोले का आयतन बराबर है, ठीक है। लंबवृत्तीय बेलन, इसका आयतन क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच। इसका आयतन होता है four by three pi R cube, दोनों बराबर हैं। पाई से पहले पाई कैंसल, ये आर स्क्वायर है ना, आर स्क्वायर से R cube cancel, R square cancel, बचेगा क्या, सिर्फ आर। अब देखो ध्यान से क्या आया, h is equal to four by three R. हमको क्या निकालना है, आर नहीं निकालना, ये आर नहीं निकालना, हमको d निकालना है। d क्या है, d बराबर कितना आर, टू आर. तो हमको d चाहिए, मतलब फोर आर को हम ऐसा लिख लें क्या, आप बताओ ऐसा लिख लें क्या, टू आर इंटू टू, अरे फोर आर था ना, तो दो दूना चार आर. इसी को क्या लिख सकते हैं, टू आर को डी नहीं लिख सकते, टू आर को क्या लिख दिया डी, ये दो और ये तीन और यहाँ एच। देखो थ्री इधर आ गया, three h is equal to two D. ऐसा कहाँ है ऑप्शन में देख लो आप, थ्री एच बराबर two D option number D में नहीं है। आंसर कितना आ गया, three h is equal to two D, option number D इसका राइट आंसर है। सिर्फ इतना सॉल्यूशन था, ये तो हमने आपको बताने के लिए, समझाने के लिए बनाया है। ये आर है तो ये भी आर, ये भी आर, टोटल डी हो जाएगा। और यही हाइट है इसकी, यही हाइट है डी कितना, टू are, उसकी वैल्यू पुट कर दी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ट्रायंगल पी क्यू आर के शीर्ष वृत्त पर स्थित हैं। शीर्ष मतलब वर्टेक्स, मतलब कोना, कोना, ये कोना हो गया। कौन सा कोना है भाई? ये जो बना रहे हैं ना, जो जोड़ रहे हैं, ये शीर्ष होते हैं। जैसे पी क्यू आर बोला है ना, पी, ये क्यू और ये आर, ये कोने हैं। ये किस पे स्थित है वो कहता है सर, वो कह रहा है ना ये वृत्त पर स्थित है। वृत्त पर स्थित है मतलब ये वृत्त है, कुछ ऐसे स्थित होंगे ये, ठीक है, चलो ऐसे स्थित है मान लिए, चलो बहुत बढ़िया। अब क्या है, जिसका केंद्र ओ है, किसका? वृत्त का केंद्र ओ है, वृत्त का केंद्र ओ है, ये वृत्त का केंद्र है मान लेते हैं, ठीक बात है। एस आर वृत्त के बिंदु आर पर स्पर्श रेखा है, एस आर स्पर्श रेखा है, आर पर स्पर्श रेखा एस आर है, आर पर स्पर्श रेखा एस आर है, एस आर स्पर्श रेखा है। यदि Q R, Q R O R S, ये ओ है, ओ आर एस को दो बराबर भागों में बांट देता है। बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, देखो ये ओ है क्योंकि सेंटर है, यही तो कहा था। O R O R S को दो बराबर भागों में, दो बराबर भागों में बांट देता है। क्यू आर ना ओ आर एस को दो बराबर भागों में बांट देता है, तो आर पी क्यू का मान निकालना है। किसका मान? आर पी क्यू का। आप देखो ध्यान से, सर हमको ये बात समझ में आती है, ये टेंजेंट है ना, इससे केंद्र से वृत्त का ये स्पर्श रेखा है, केंद्र से कोई भी रेखा ऐसे खींचते हैं ना तो ये 90 डिग्री होता है। कितना डिग्री? 90 डिग्री। तो ये तो 90 डिग्री हो गया। इसको ये दो बराबर भागों में बांट रहा है, दो बराबर भागों में बांटता है तो ये 45 डिग्री और ये 45 डिग्री नहीं हो जाएगा? आप बताओ। आप कहेंगे बिल्कुल हो जाएगा सर, 45 डिग्री 45 डिग्री। क्यों? क्योंकि 90 डिग्री होता है ये। अब ये त्रिज्या है, ध्यान से देखेंगे तो त्रिज्या तो ये भी है, नहीं है, देखो ये भी तो त्रिज्या है जी। दो दो भुजाएं समान हो, सामने के कोण सामने के कोण बराबर होते हैं। ये त्रिज्या है, ये भी त्रिज्या है, दोनों बराबर हैं। बराबर होने के कारण इसके सामने वाला कोण और इसके सामने वाला कोण भी बराबर होगा, 45 डिग्री होगा, नहीं हो जाएगा, दोनों 45 डिग्री 45 डिग्री हो जाएंगे। टोटल कितना डिग्री होता है त्रिभुज में? त्रिभुज में त्रिभुज में तो 180 डिग्री, 45 45 90, इसके लिए कितना बचा? 90 डिग्री, नहीं बच गया। आप बताओ। अब देखो एक सर्कल, इसके सेंटर से एक रेडियस त्रिज्या ऐसी, एक त्रिज्या ऐसी, त्रिज्या के यहां से एक जीवा ऐसी, दूसरी जीवा ऐसी, तो ये जो एंगल है ना थीटा है मान लो, तो इसका डबल ये हो जाता है टू थीटा, इसका डबल टू थीटा ये हो जाता है। मतलब ये त्रिज्या है, त्रिज्या है, ये ऐसा है तो ये डबल होगा इसका, और यही तो निकालना है। ये 90 है तो ये कितना हो जाएगा? 45 डिग्री हो जाएगा। 45 डिग्री इसका राइट आंसर है। ये कंसेप्ट लगा था। देखो एकदम डायरेक्ट नहीं पूछ रहा, अब घुमा घुमा के घुमा घुमा के आपको क्वेश्चन पूछ रहा है। ये वाला कंसेप्ट पे ना, इस कंसेप्ट पे 3 से 4 बार अपने एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है, अभी तक पूछा जा चुका है। अब डायरेक्ट ये नहीं पूछ रहा, थोड़ा सा उसने कन्वर्ट कर दिया और आपको ये निकालना था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। त्रिभुज पी क्यू आर में P Q R 90 degree, P Q बराबर 10 सेंटीमीटर तथा पी आर इतना है, तो अंतःवृत्त की त्रिज्या ज्ञात करनी है। सिंपल क्वेश्चन है। पी क्यू आर 90 डिग्री है, ये 90 डिग्री है भाई, और अंतःवृत्त की त्रिज्या, ये अंतःवृत्त, अंतःवृत्त है ना, तो अंदर बनेगा, ऑब्वियस सी बात है। चलो ऐसा अंतःवृत्त है, इसकी त्रिज्या निकालनी है आपको। ये त्रिज्या होगी, ये त्रिज्या होगी, ये त्रिज्या होगी, ये त्रिज्या निकालनी है। कब? जब आपको दिया है पी क्यू आर कितना है 90 डिग्री, ये 90 डिग्री है P Q R, P Q बराबर 10 सेंटीमीटर, ये 10 सेंटीमीटर ना, और पी आर, पी आर बराबर 26 सेंटीमीटर। तो आपको अंतःवृत्त की त्रिज्या निकालनी है। सुनो, अंतःवृत्त की त्रिज्या का फॉर्मूला तो एक ही हमने आपको बताया है, डेल अपॉन एस। ये क्या है? एरिया। डेल मतलब एरिया, किसका? त्रिभुज का। एस क्या है? अर्ध परिमाप, सेमी पेरीमीटर, अर्ध परिमाप, सेमी पेरीमीटर। अब परिमाप निकालना है तो ये तीनों भुजा चाहिए। आप कैसे निकालेंगे? तो एक रिलेशन आपको आता है, दो पंचे दस तेरह। अब बताओ ट्रिपलेट याद है? हम बार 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 एमसीक्यू वीडियोस में आपको ट्रिपलेट याद कराते जा रहे हैं। ट्रिपलेट क्या है? पाँच, ये तेरह है, तो ये क्या पाँच बारह और तेरह, तो कितना है ये? पाँच दूना दस, एक्चुअल में कितना है दस, तो पाँच दूना दस, एक्चुअल में कितना है छब्बीस, तेरह दूना छब्बीस, तो ये कितना हो जाएगा बारह दूना चौबीस नहीं हो जाएगा। आप बताओ चौबीस सेंटीमीटर। आप में से कुछ बच्चे कहेंगे सर ट्रिपलेट याद नहीं है तो क्या, कोई बात नहीं। आप क्या जानते हो, पी आर स्क्वायर कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग मतलब पी क्यू का वर्ग प्लस क्यू आर का वर्ग। पी आर कितना है छब्बीस, छब्बीस का स्क्वायर छः सौ छिहत्तर। पी क्यू कितना है दस, दस दहम सौ, क्यू आर का वर्ग, ये इधर आया पाँच सौ छिहत्तर हो गया, छिहत्तर ना, क्यू आर वर्ग, क्यू आर की वैल्यू चौबीस, यही चौबीस नहीं आया, देखो डायरेक्ट हमने ऐसा निकाल लिया, इसकी जरूरत ही नहीं थी। डेल क्या है? एरिया। इसका राइट एंगल ट्रायंगल समकोण त्रिभुज का एरिया क्या होता है? एक बटे दो। आधार, आधार कितना चौबीस, ऊंचाई दस, बारह एक सौ बीस, डेल की वैल्यू एक सौ बीस आ गई, ठीक बात है। अर्ध परिमाप, अर्ध परिमाप मतलब सबको जोड़ो, दस छब्बीस चौबीस, छब्बीस और चौबीस पचास, पचास और दस साठ, और आधा अर्ध है ना आधा तीस, डेल की वैल्यू आ गई एक सौ बीस, एस की वैल्यू तीस, तीन चौक बारह, आंसर कितना आया चार सेंटीमीटर। ये आपका राइट आंसर है भाई। चलिए उम्मीद करते हैं ये बात भी समझ में आई होगी। ये तो आपको निकालना ही पड़ेगा, ये आपको निकालना ही पड़ेगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ देखो इसको कंसेप्ट समझो। तीन संख्या हैं, मान लो दो संख्या हैं ए और बी, इनका औसत जीरो है, तो कितनी संख्या शून्य से कम होंगी? शून्य से कम, तो कितने शून्य से अधिक हो सकते हैं ये बोल रहा है। तो शून्य से अधिक कितने हो सकते हैं? हम मानते हैं ये है माइनस फाइव, तो ये कितना हो जाएगा फाइव, तभी तो दोनों का योग जीरो होगा और औसत जीरो आ जाएगा, हाँ या ना। तीन संख्या है A plus B plus C, अधिकतम अधिकतम ज्यादा से ज्यादा शून्य से अधिक हो, तो मानते हैं ये है माइनस पांच, तो ये इसकी वैल्यू पांच हो गई, ये शून्य से अधिक है दो और ये तीन, तीन दो पांच। तो आप क्या कह सकते हैं, यदि सौ संख्या है ना तो सौ में से एक निगेटिव है और वो किसके बराबर है, बाकी निन्यानवे के पॉजिटिव को सबको ऐड कर दो, ये जितना है उतना ये, तो कितने अधिक से अधिक शून्य से अधिक हो सकते हैं? सत्ताईस में से छब्बीस शून्य से अधिक हो सकते हैं। एक संख्या बस ऐसी हो सकती है जो इन सब को नलीफाई कर दे, तो हमेशा आंसर कितना आएगा, जितना है उससे एक कम। यदि बोलता सौ संख्या है, कितने सौ से अधिक हो सकते, शून्य से अधिक, तो निन्यानवे। एक हजार संख्या है, कितनी शून्य से अधिक होंगे तो नौ सौ निन्यानवे कहेंगे, एक घटा देना है बस। उम्मीद करते हैं आज का सेशन आपको अच्छा लगा होगा। आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट सेशन में मिलते हैं और भी ऐसे क्वेश्चंस के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।